Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप news को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे Facebook Page को भी फॉलो करें। Facebook Page का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इस महीने के तीसरे सप्ताह में जारी हो सकते हैं नतीजे। एमपी बोर्ड दसवीं बारहवीं रिजल्ट को लेकर स्टूडेंट्स बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। उम्मीद जताई जा रही है कि नतीजे अप्रैल के महीने के तीसरे या चौथे सप्ताह तक जारी हो सकते हैं। ये भी कहा जा रहा है कि पहले बारहवीं का परिणाम जारी होगा। रिजल्ट जारी होने के बाद छात्र अपना रिजल्ट एमपीबीएसई की आधिकारिक वेबसाइट mpresults.nic.in व mpbse.nic.in पर चेक कर सकेंगे। ये भी कहा जा रहा है कि एमपी बोर्ड की कॉपी चेकिंग का काम तकरीबन पूरा हो चुका है। अब रिजल्ट बनाने की तैयारी चल रही है। बिजली अधिकारी कर्मचारियों के बल्ले बल्ले, अगले माह से बढ़ जाएगा बारह हजार रुपए तक वेतन। मध्य क्षेत्र के सौ से अधिक अधिकारी व कर्मचारियों को उच्च वेतनमान की सौगात मिल गई है। मई माह में इन्हें अप्रैल का वेतन पांच हजार रुपए से बारह हजार रुपए तक बढ़कर मिलेगा। मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के प्रबंध संचालक गणेश शंकर मिश्रा ने सोमवार इसके आदेश जारी कर दिए। जिसका उन्हें लाभ मिलेगा उसमें भोपाल शहर के तीस अधिकारी कर्मचारी शामिल हैं। दूसरी तरफ अधिकारी कर्मचारियों को प्रोत्साहन राशि मिलेगी। ये न्यूनतम एक हजार रुपए से पंद्रह हजार रुपए तक होगी, जो केवल एक बार मिलेगी। अच्छा काम करने वाले एक हजार से अधिक कर्मचारी कर्मचारियों अधिकारियों को ये राशि दी जाएगी। CM Shivraj ने किया मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना का शुभारंभ। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना का शुभारंभ किया। प्रदेश में युवाओं को स्वरोजगार स्थापित करने के लिए सरकार बैंकों से ऋण उपलब्ध करवाएगी। इसमें अधिकतम 50 लाख रुपए का बैंक से ऋण दिलाया जाएगा। सरकार वित्तीय सहायता के रूप में तीन प्रतिशत प्रतिवर्ष ब्याज अनुदान और सात साल तक के लिए बैंक ऋण गारंटी शुल्क देगी। राज्य स्तरीय कार्यक्रम भोपाल के कुशाभाऊ ठाकरे सभागार में हो रहा है। योजना के तहत वर्ष दो हजार बाईस-तेईस में एक लाख युवाओं को लाभान्वित करने का लक्ष्य रखा गया है। इसमें युवाओं को विनिर्माण गतिविधियों के लिए अधिकतम 50 लाख रुपए, सेवा और व्यवसायिक गतिविधियों के लिए 25 लाख रुपए तक बैंकों से ऋण दिलवाया जाएगा। CM Shivraj देंगे सौगात, शहरी और ग्रामीण जनता दोनों को होगा लाभ। राजधानी भोपाल में निकलने वाले गीले कचरे और गोबर से अब बायो सीएनजी बनेगी। इसके लिए भोपाल में प्लांट की स्थापना की जाएगी। इस प्लांट के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भूमि पूजन करेंगे। कार्यक्रम आज बुधवार 6 अप्रैल 2022 को होगा। मुख्यमंत्री इसी दिन राजधानी में छह सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का लोकार्पण भी करेंगे। निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान 6 अप्रैल को शाम 6 बजे गोवर्धन प्लांट का भूमि पूजन करेंगे और अमृत मिशन में निर्मित छह सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट और जेके हॉस्पिटल के पास नवनिर्मित पुल का लोकार्पण करेंगे।
Shivraj cabinet के बड़े फैसले, पांच नए औद्योगिक क्षेत्रों की स्थापना, इस योजना में बड़ा बदलाव। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में आज मंत्रालय में हुई कैबिनेट बैठक में मुख्यमंत्री कन्या विवाह निकाह योजना के संशोधन को मंजूरी दी गई। योजना में सामूहिक विवाह निकाह कार्यक्रम में शामिल पात्र प्रति कन्या के मान से पचपन हजार रुपए स्वीकृत किए जाएंगे। इस राशि में से छह हजार रुपए सामूहिक विवाह कार्यक्रम आयोजन करने हेतु आयोजनकर्ता निकाय को देय होगी एवं उनचास हजार रुपए की सामग्री कन्या को उपहार के रूप में आयोजनकर्ता निकाय के द्वारा दी जाएगी। कैबिनेट ने प्रदेश में पांच नए औद्योगिक क्षेत्रों को सात सौ चौदह दशमलव पांच छह करोड़ रुपए की लागत से विकसित किए जाने का प्रशासकीय अनुमोदन दिया। भीषण गर्मी से जूझ रहे जबलपुर में बच्चों को राहत, कलेक्टर ने बदला स्कूल्स का समय। जबलपुर में भी गर्मी अपना भीषण असर दिखा रही है। सुबह सूरज निकलते ही तेज तपिश का एहसास करा रहा है। आलम यह है कि सुबह दस बजे के बाद ही सड़कों पर आवाजाही कम होने लगती है। बेहद जरूरी काम से ही लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं। वहीं तापमान अप्रैल के पहले हफ्ते में ही रिकॉर्ड कायम करने की तरफ बढ़ रहा है। इस गर्मी में सबसे ज्यादा परेशानी स्कूली छात्रों को है। एक अप्रैल से सभी स्कूल शुरू हो चुके हैं। ऐसे में गर्मी में छात्रों को स्कूल जाना पड़ रहा है। कोरोना के चलते लंबे समय बाद खुले स्कूल में बच्चों की उपस्थिति भी अनिवार्य है। ऐसे में भीषण गर्मी में स्कूल जाने को बच्चे मजबूर हैं। साढ़े तीन सौ से ज्यादा अलग अलग पदों पर भर्ती, अच्छी सैलरी। मध्य प्रदेश में युवाओं के लिए सरकारी नौकरी पाने का बड़ा और सुनहरा मौका है। अलग अलग तीन सौ तिरपन पदों पर भर्तियां निकली हैं। इनमें एमपीपीईबी में उद्यान विकास अधिकारी और एनएचएम में भर्ती निकली है। इसके अलावा भोपाल की बीयू, आरजीपीवी, सागर के डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय में गेस्ट फैकल्टी, मेनिट और भोज विश्वविद्यालय में होने वाली भर्तियां शामिल हैं। भर्ती से जुड़ी जानकारियां नीचे विस्तार से दी गई। उम्मीदवार अच्छी से पढ़ने और साइट पर विजिट करने के बाद योग्यता अनुसार अप्लाई कर सकते हैं। एमपी कांग्रेस की बैठक में हुआ बड़ा फैसला, कमलनाथ को लेकर पीसीसी ने किया ये ऐलान। कमलनाथ के निवास पर हुई मध्य प्रदेश कांग्रेस की बैठक में बड़ा फैसला लिया गया। बैठक के बाद पीसीसी ने ऐलान कर दिया कि 2023 के चुनाव कमलनाथ के चेहरे पर लड़ा जाएगा। सभी नेताओं ने आम सहमति से कमलनाथ से कहा कि उन्हीं को 2023 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी का नेतृत्व करना है और एक एक नेता उनके नेतृत्व में पूरी ताकत से कांग्रेस की सरकार बनवाने के लिए कटिबद्ध है। बैठक के बाद कांग्रेस मीडिया विभाग के अध्यक्ष जीतू पटवारी और पूर्व वित्त मंत्री श्री तरुण भनोट बैठक में हुए फैसलों की जानकारी मीडिया को दी। एमपी के बाईस जिलों में लू का अलर्ट। मध्य प्रदेश में गर्मी अब रात में भी सताने लगी है। कई जिलों में रात का तापमान 22 डिग्री के पार चल रहा है। सागर में रात सबसे गर्म रही, पारा 24.6 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया। रतलाम, सागर और सीधी में पारा 22 डिग्री के पार रहा। चार बड़े शहरों में इंदौर और जबलपुर सबसे गर्म है। भोपाल, जबलपुर समेत प्रदेश के 22 जिलों में मंगलवार को लू का असर रहा, यानी सूरज की तेज धूप और गर्म हवा लोगों की परेशानी बढ़ाएगी। ज्यादातर जिलों में पारा इकतालीस बयालीस डिग्री के पार ही रहेगा। अप्रैल के अंत तक कई शहरों में दिन का पारा चौवालीस और रात में तापमान सत्ताईस डिग्री के पार पहुंच जाएगा।
मध्य प्रदेश में पुलिस चयन बोर्ड बनाने का कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं। मध्य प्रदेश व्यावसायिक परीक्षा मंडल द्वारा आयोजित पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा में धांधली की शिकायतों के बाद पिछले कुछ दिनों से ऐसी अटकलें लगाई जा रही थी कि प्रदेश शासन का गृह विभाग पुलिसकर्मियों की भर्ती के लिए अलग पुलिस चयन बोर्ड का गठन करने जा रहा है। इस मामले में प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने ऐसी अटकलों को सिरे से खारिज कर दिया। मंगलवार सुबह मीडिया से चर्चा के दौरान गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने स्पष्ट किया कि सरकार के पास ऐसा कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है। स्टॉक लिमिट पर सख्ती, खाद्य तेल तिलहन की जमाखोरी रोकने के लिए सरकार ने बनाई निरीक्षण टीम्स। खाने के तेल की महँगाई से जनता बेहाल है। दूसरी ओर डेढ़ साल में कीमतों पर काबू रखने के सरकार के कदम भी असफल होते दिख रहे हैं। केंद्र सरकार ने आठ महीने पहले ही तेल तिलहन पर स्टॉक लिमिट लागू कर दी थी। हालाँकि बाजार में इसका असर नजर नहीं दिख रहा। अब सरकार ने सख्ती के ऐलान किए। केंद्र सरकार ने खाद्य तेलों और तिलहनों की जमाखोरी और कालाबाजारी पर अंकुश लगाने के लिए एक निरीक्षण अभियान शुरू किया है। ग्वालियर में डीजल सौ दशमलव चार दो रुपये तो पेट्रोल हुआ एक सौ सत्रह दशमलव तीन छह रुपये प्रति लीटर। ग्वालियर में डीजल की दरें मंगलवार को सौ रुपए के पार हो चुकी हैं। अब ग्वालियर में डीजल सौ रुपये बयालीस रुपये प्रति लीटर हो गया। साथ ही पेट्रोल के दामों में भी बढ़ोतरी हुई और पेट्रोल भी एक सौ सत्रह रुपये छत्तीस पैसे प्रति लीटर हो गया। यानी अब सौ रुपये में पूरा एक लीटर डीजल भी नहीं आएगा। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि पेट्रोलियम कंपनीज ने डीजल की दरों में बयासी पैसे व पेट्रोल की दरों में सतासी पैसे की बढ़ोतरी कर दी। खास बात यह है कि पंद्रह दिनों में तेरहवीं बार ये बढ़ोतरी देखी गई। धीरे धीरे इसका असर जनजीवन पर भी देखने को मिला है। CM Shivraj की बड़ी घोषणा, युवाओं को होगा बड़ा लाभ। सीएम ने ऐलान किया है कि हमने पिछले दिनों पैंतालीस हजार शासकीय नौकरियों में बेटे बेटियों की भर्ती की, छह हजार पुलिसकर्मियों की भर्तियां अभी प्रक्रिया में हैं। अन्य विभागों में भी लगभग तीस हजार पदों पर भर्तियां की जाएँगी। हम सरकारी नौकरियों के माध्यम से भी रोजगार देंगे। CM Shivraj ने कहा कि सरकारी नौकरियों के माध्यम से जितने बेटे बेटियों को रोजगार देना संभव है, हम उसके लिए निरंतर प्रयास कर रहे हैं। इसके अलावा प्रदेश में निवेश लाकर रोजगार सृजन के लिए भी कार्य कर रहे हैं। रोजगार दिवस के माध्यम से तीन महीने में हमने तेरह लाख से अधिक युवाओं को ऋण उपलब्ध कराकर उनके आत्मनिर्भर बनाने का मार्ग प्रशस्त किया है। मध्य प्रदेश में किसानों से समर्थन मूल्य पर खरीदी धान की मिलिंग बनी चुनौती, दी जाएगी प्रोत्साहन राशि। मध्य प्रदेश में समर्थन मूल्य पर धान का उपार्जन लगातार बढ़ रहा है। वर्ष 2021-22 में किसानों से रिकॉर्ड पैंतालीस लाख बयासी हजार मीट्रिक टन धान खरीदी गई। केंद्र सरकार ने मिलिंग के लिए अवधि सितंबर 2022 तय कर दी। इसमें मिलिंग तभी संभव है जब मिलर पूरी क्षमता के साथ मिलिंग करे। इसके लिए सरकार ने तय किया कि मिल संचालकों को प्रति क्विंटल अधिकतम डेढ़ सौ रुपए अतिरिक्त राशि दी जाएगी। इससे सरकार के ऊपर 525 करोड़ रुपए का अतिरिक्त भार आएगा। कैबिनेट ने भी खाद्य नागरिक आपूर्ति विभाग के प्रोत्साहन राशि देने संबंधी प्रस्ताव को मंजूरी दी है।
मध्य प्रदेश में कन्या विवाह योजना में मिलेंगे अब उपहार के साथ ग्यारह हजार नकद। मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना में अब ग्यारह हजार रुपए नकद के साथ अड़तीस हजार रुपए के उपहार दिए जाएंगे। इसमें छह हजार रुपए सामूहिक विवाह कार्यक्रम के आयोजक को प्रति जोड़े के हिसाब से तैयारियों के लिए दिए जाएंगे। ये निर्णय मंगलवार को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में लिया गया। राज्य सरकार के प्रवक्ता गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने बताया कि आयोजकों को अभी तक तीन हजार रुपए प्रति हितग्राही विवाह की तैयारी के लिए दिए जाते थे। अब क्राफ्ट आधारित पर्यटन पर काम कर रही मध्य प्रदेश सरकार। धार्मिक, सांस्कृतिक, ऐतिहासिक, नैसर्गिक और वन्यजीव पर्यटन के बाद मध्य प्रदेश सरकार क्राफ्ट आधारित पर्यटन पर काम कर रही है। इसका मकसद हस्तशिल्प को बढ़ावा देना है। पर्यटन विभाग प्रदेश के ऐसे क्षेत्रों को इससे जोड़ेगा जहां मिट्टी, धातु और रेशम का काम किया जाता है। विभाग का मानना है कि इन क्षेत्रों में पर्यटक आएंगे तो उन्हें प्रदेश की कला देखने और समझने का मौका तो मिलेगा ही, यहाँ के उत्पाद विश्व स्तर पर भी प्रसिद्ध होंगे। इसमें भारत सरकार का वस्त्र मंत्रालय भी साथ देगा। मंत्रालय ने इस क्षेत्र में काम के लिए सहमति दी है। काशी विश्वनाथ की यात्रा पर जाना चाहते हैं तो जल्दी करें आवेदन, मंत्री ने की तैयारियों की समीक्षा। शिवराज सरकार प्रदेश के लोगों को काशी विश्वनाथ के दर्शन कराएगी। ये संभव हो रहा है पिछले तीन साल से बंद तीर्थ दर्शन योजना के पुनः शुरू होने से। तीर्थ दर्शन योजना की तैयारियों की समीक्षा कल संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री उषा ठाकुर ने करते हुए अधिकारियों को निर्देश दिए कि सात अप्रैल तक सभी के आवेदन प्राप्त कर लिए जाएं। उन्नीस अप्रैल को सभी यात्री स्पेशल ट्रेन से काशी विश्वनाथ की धार्मिक यात्रा पर जाएंगे। मंत्री ने कहा कि वे यात्रियों की सेवा कर इस अवसर का पुण्य लाभ भी लेंगी। मंत्री उषा ठाकुर ने कल तीर्थ दर्शन यात्रा की तैयारियों की समीक्षा की। कांग्रेस को बड़ा झटका, एमएलए बने रहेंगे सचिन बिरला, सदस्यता खत्म करने की अर्जी खारिज। गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि विधायक सचिन बिरला की सदस्यता को लेकर विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम जी ने नियम के अनुसार निर्णय लिया है। कांग्रेस विधायक रवि जोशी का आवेदन खारिज होने के साथ शेष विषय स्वतः समाप्त हो जाते हैं। आगामी चुनाव से पहले एमपी कांग्रेस को बड़ा झटका लगा। मध्य प्रदेश विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम ने बड़वाह विधायक सचिन बिरला की विधायकी को रद्द करने से इनकार कर दिया। एक्सिस बैंक के ग्राहकों को झटका, सेविंग्स अकाउंट में मिनिमम बैलेंस की लिमिट बढ़ाई। एक्सिस बैंक ने विभिन्न सेविंग अकाउंट के लिए मिनिमम बैलेंस की लिमिट बढ़ा दी है। इसका अर्थ ये हुआ कि फाइन से बचने के लिए अब आपको अपने सेविंग अकाउंट में अधिक बैलेंस रखना होगा। यही नहीं, प्राइवेट सेक्टर के इस बैंक ने फ्री कैश ट्रांजैक्शन की लिमिट को दो लाख रुपए से घटाकर डेढ़ लाख रुपए कर दिया। ये बदलाव एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से लागू हो गए। मेट्रो अर्बन एरिया में इजी सेविंग्स और इसी तरह के अकाउंट मिनिमम बैलेंस की लिमिट दस हजार रुपए से बढ़ाकर बारह हजार रुपए की गई। एक्सिस बैंक के कस्टमर्स को ध्यान रखना चाहिए कि आवश्यक मंथली बैलेंस में बदलाव केवल उन अकाउंट के लिए किया गया है जिनमें दस हजार रुपए का एवरेज बैलेंस रखना जरूरी है।
केंद्रीय कर्मचारियों के लिए अच्छी नहीं है खबर, जुलाई में भी नहीं बढ़ेगा महँगाई भत्ता, ये है वजह। केंद्रीय कर्मचारियों को हाल ही में सरकार की तरफ से तीन परसेंट डीए बढ़ोतरी का तोहफा मिला। कुल मिलाकर अब उनका महँगाई भत्ता चौंतीस फीसदी तक पहुँच गया। इसका पैसा भी मार्च सैलरी के साथ क्रेडिट कर दिया गया। वहीं जनवरी फरवरी 2022 का एरियर भी कर्मचारियों को मिला है, लेकिन अब इंतजार अगले महँगाई भत्ते का है। जुलाई 2022 में इसका ऐलान होगा, लेकिन इससे पहले केंद्रीय कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर नहीं है। केंद्रीय कर्मचारियों का महँगाई भत्ता साल में दो बार रिवाइज होता है। पहला जनवरी से जून तक के लिए दिया जाता है, दूसरा जुलाई से दिसंबर के लिए। साल 2022 के लिए महँगाई भत्ते का पहला इजाफा हो चुका है। अब जुलाई में एक बार फिर से इसे रिवाइज किया जाएगा, लेकिन महँगाई भत्ते के आंकड़े आना शुरू हो गए हैं। फिलहाल जो आंकड़े आए हैं उससे इशारा मिल रहा है कि अगले महँगाई भत्ते में बढ़ोतरी होने की संभावना काफी कम है। भारत सरकार ने पहली बार देश के 22 यूट्यूब चैनल्स को किया ब्लॉक, चार पाकिस्तानी चैनल्स पर भी लगा बैन। भारत सरकार ने पहली बार गलत सूचना फैलाने के मामले में देश के 22 यूट्यूब चैनल्स को ब्लॉक कर दिया। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने IT नियम 2021 के तहत पहली बार 18 भारतीय यूट्यूब समाचार चैनल को भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा, विदेश नीति और सार्वजनिक व्यवस्था से संबंधित दुष्प्रचार फैलाने के लिए ब्लॉक कर दिया। इसके अलावा चार पाकिस्तान से संचालित यूट्यूब समाचार चैनल्स को भी बंद कर दिया गया। आरोप है कि इन यूट्यूब चैनल्स ने दर्शकों को गुमराह करने के लिए टीवी समाचार चैनल्स के लोगों और झूठे थंबनेल का इस्तेमाल किया। इसके अलावा तीन ट्विटर अकाउंट, एक फेसबुक अकाउंट और एक न्यूज वेबसाइट को भी ब्लॉक कर दिया गया। व्हाट्सएप का नया ऑडियो मैसेजिंग फीचर बना देगा आपकी चैटिंग मजेदार। व्हाट्सएप अपने ऑडियो मैसेजिंग फीचर्स में काफी बदलाव करने वाला है, जिससे यूजर्स को काफी फायदा हो सकता है। सूत्रों के मुताबिक व्हाट्सएप का नया फीचर अपने वॉइस रिकॉर्डिंग को रोकने और अपनी जरूरत के हिसाब से फिर से रिज्यूम करने की सुविधा उपलब्ध कराएगा। इसके साथ ही नए अपडेट के कारण लोग अपने वॉइस मैसेज का ड्राफ्ट वर्जन बना सकते हैं ताकि इसे सेंड करने से पहले एक बार इसे सुन पाएं। फिलहाल एक बार रिकॉर्डिंग रोकने के बाद उस वॉइस मैसेज को भेजना पड़ता है या फिर उसे डिलीट करना पड़ता है, लेकिन ये नया फीचर यूजर्स के वॉइस मैसेज के एक्सपीरियंस को और ज्यादा मजेदार बना देगा। यूक्रेन में जंग को लेकर भारत के रुख की ऑस्ट्रेलिया ने की सराहना। उच्चायुक्त बैरी ओ फेरेल बोले, पुतिन और जेलेंस्की से कई बार बात कर चुके हैं पीएम मोदी। रूस यूक्रेन में छिड़ी जंग जल्द थम जाए, इसे लेकर भारत पूरी कोशिश कर रहा है। ये बात भारत में ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर बैरी ओ फेरेल भी मानते हैं। फेरेल ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संघर्ष को खत्म करने को लेकर पहल करते हुए रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से तीन दफा बातचीत की। इसके अलावा पीएम मोदी ने दो बार यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की से भी बात की। फेरेल ने कहा कि पुतिन और जेलेंस्की से पीएम मोदी की बातचीत ये दर्शाती है कि भारत इस मुद्दे को हल करने का प्रयास कर रहा है।
दस घंटे में पहुंचेंगे इंदौर से दिल्ली मुंबई, सिर्फ आठ इंटरसेक्शन से मिलेगी एंट्री। एक लाख करोड़ रुपए की लागत से तेरह सौ अस्सी लंबे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का निर्माण किया जा रहा है। इससे छह राज्य दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र कनेक्ट होंगे। मध्य प्रदेश में इस एक्सप्रेसवे का 240 किलोमीटर का हिस्सा पड़ेगा। माना जा रहा है कि नवंबर 2022 तक एमपी का हिस्सा चालू हो सकता है। एनएचआई से मिली जानकारी के मुताबिक एक्सप्रेसवे बनने के बाद दिल्ली से मुंबई 12 घंटे में पहुंचा जा सकेगा। कानपुर के बीजों से मध्य प्रदेश के चंबल अंचल में पीली सरसों की खेती, मिल रहा है फायदा भी। पीली फूलों के कारण भले ही सरसों को पीला सोना कहा जाता है, परंतु काले या फिर गहरे चॉकलेटी रंग की सरसों ही अधिक देखी गई है। वैसे आजकल मुरैना के सैकड़ों किसान पीले रंग के सरसों की खेती कर रहे हैं। रोग नहीं लगने और भाव और तेल की मात्रा भी ज्यादा मिलने से किसान और व्यापारियों के लिए खेती फायदेमंद साबित हो रही है। किसानों ने अपने स्तर पर ही इसकी खेती विकसित कर डाली। पीताम्बरा सरसों के नाम से इस किस्म को दो साल पहले कुछ किसान उत्तर प्रदेश के कानपुर से रिश्तेदारों के यहाँ से लेकर आए थे। बिना सरकारी प्रचार प्रसार के ही अंबाह, पोरसा, मुरैना, नूराबाद व बानमोर क्षेत्र में साढ़े तीन सौ से ज्यादा किसानों ने इस साल लगभग सोलह सौ हेक्टेयर जमीन में पीली सरसों की खेती की है। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको news पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।